हे अवरीवन मेरा नाम महम्मद नदीम है और आप देख रहें मेरा यूटूब चैनल know your car with महमद नदीम तो गैस थैंक्यू सो मच आपने मेरे चैनल पर विजिट किया जैसा के आपने कैप्शन देखा आज एक बहुत जबर्दस डिटेल में तो गैस वीडियो को एंड तक का देखिए पूरी की पूरी डिटेल आपको इस गाड़ी की वीडियो में तो वीडियो में एंड तक का बने रही है तो जैसा के आप देख सकते हो ये है इनोवा क्रिष्टा 2019 का सिंगल ओनर आटोमेटिक अब मैं बताता हो के ये गाड़ी अगर आपको इनोवा क्रिष्टा चाहिए तो वन ओफ दी बेस्ट ओप्शन अविलेबल है आज की डिट में उसके रीजन्स जो एक एक करके मैं आपको बताता हो सबसे पहले तो ये 2.8 लीटर का डीजल इंजन है जैसा सेम इंजन फॉर्टिनर में आता है जो इसको 171 बीचप का पावर देता है और उसी के साथ सा 360 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है अब ये गाड़ी में आपको चलाने बहुत मज़ा आती है उसी के साथ सा टोयोटा का आपको पता है फ्यूल एफिशेंसी भी बहुत अच्छा रहता है 14.5 का ARAI क्लेम इसका फ्यूल एफिशेंसी है तो ये बहुत जबरदस गाड़ी है क्योंकि इसमें एक हाई पफोर्मे किलोमेटर्स ड्रिवन है और आप लोगों को पता है तोयोटा की गाड़ी लाखो लाख किलोमेटर में कुछ नहीं होता है ये तो 57,000 किलोमेटर है फोर्थ रीजन इसमें ये मैं आपको बता रहो कि पूरे 57,000 किलोमेटर का आपको सर्विस रिकॉर्ड मिल जाएगा हिस्ट इंडिया का वारैंटी है कहीं पे भी क्लेम कर सकते हैं और ये वारैंटी इसमें इसमें आपको अगर मैं बात करूँ तो सर威ज भी लेबर फ्री सर्विस फ्री मिलता है तो ये सब बहुत अच्छे पॉइंट्स है इसमें गाड़ी के बारे में चलिए अब मैं आपको और गाड़ी का प्राइस वगेरा सारी डिटर्स आपको मैं दे देता हूँ, तो जैसा कि आप देख सकते हो, यह G-Model है, इसके लिए आपको जो फ्रंड ग्रिल है, ब्लैक कलर में आता है, जैसे आप देख सकते हो, हेलोजन हेडलेंस और जो एक्सेसरी में इसमें आपको फॉ अननेसेसरी नॉइस करता नहीं है, डोर में साइड वाइजर लगा हुआ है, और रूफ में भी रेल लगा हुआ है, यह सब जेन्यून एक्सेसरी से, जो थोड़ा सा कोश्टली आती है, अब अगर मैं रियर में देखू, तो काफी अच्छा है, इसमें आपको स्पोईलर मि मिल जाता है, और इस साइड से भी अगर आप गाड़ी देखोगे, तो गाड़ी की कंडिशन बिल्कुल अच्छी है, गाड़ी अपने ओरिजनल पेंट में है, चलिए अब गाड़ी को हम लोग अंदर से देख लेते हैं, अब हम लोग गाड़ी के इंटीर में आ गए, तो जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि इनोवा करिष्टा जी मॉडल का इंटीर का इंटीर काफी बेसिक है, बट इसमें वो भी चीज़ को आपको फिकर करने का जरूरत निया है, काफी अच्छा वुडन पैनल इसमें लगा हुआ है, इसमें अगें सिल्वर पाइपिंग य देख सकते हैं, यह सेवन सीटर गाड़ी है, तो रियर के भी सीट वगेरा की कंडिशन भी बहुत अच्छे है, ऐसा रिंकल वगेरा भी इसमें कुछ आया हुआ नहीं है, इसमें आपको एक सिक स्पीड आटोमेटिक ट्रांस्मिशन मिल जाता है, जैसा कि आप देख सकते हो एकनोमी पावर मोट भी इसमें मिल जाता है, और किलोमेटर्स की जो मैं बात कर रहा था, आपको मैं दिखा देता हूँ, जैसा आप देख सकते हो, 57,493 किलोमेटर्स यह गाड़ी जो है, वो ड्रिवन है, अब इसमें अगर आप नोटिस करेंगे, एक अच्छा है, आपे ट आपको मिल जाता है, जो इसके पहले एक जी मोटल आता था, उसमें आपको नहीं मिलता था, तो ओवराल गाड़ी बहुत अच्छा है, कम किलोमेटर चला हुआ है, जैन्यून किलोमेटर से यह बहुत इंपोर्टन चीज इसमें आपको मिल जाती है, वारेंटी, सर्विस, सा आपको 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 वीडियो और गाड़ी का टेश ड्राइब भी ले सकते हो, और आपको अगर गाड़ी अच्छी लग तो आप आगे भी बात कर सकते हो, So hope आपको वीडियो और जाड़ी दोनों पसंद आई हो इसमें कुछ भी अगर doubt है आप comment करिए Definitely हरे query का आपको answer मिल जाएगा Thank you so much